खुलेआम एक यूनिवर्सिटी कैंपसेस पर जो भी डिसेंटिंग वॉइसेस हैं उनको दबाने के लिए रोहित वेमुला के साथ जो हुआ, कन्हैया के साथ जो हुआ, बाकी जेएनयू स्टूडेंट्स के साथ जो हुआ, अभी IIMC के अमित सेनगुप्ता भी उसके शिकार हो रहे हैं, ऋचा सिंह भी उसके शिकार हो रहे हैं। तो ये BJP RSS का जो कंबाइन है, ये पूरी यूनिवर्सिटी कैंपसेस को RSS शाखा में बदलने की जो उनकी प्रयास है, उसको रोकने के लिए अब कोई चारा नहीं है, एक व्यापक आंदोलन की जरूरत है।